देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी धित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्तरों का प्रतिनी धित्व करने वाले निमंत्रित महानुभाव आज का आनन्द शब्दों में वरणनाती थे और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है यह भी बता दिया गया है और हम जानते भी है कि आज आज आयोध्या में रामलला के साथ भारत का स्वल लवट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उच्छा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहाँ पर अनुभव कर रहे पूर्ण देश में यहीं वाता वरण है छोटे छोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोडो बंधू वहाँ पहुच ना पाए ऐसे घरगर के हमारे नागरिक सज्जन माता भगिनी सब भाव विवहोर है सब में आनंदा है सब में उत्सा है और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में पधारने के पूर्व प्रधान मंत्री जी ने कठोर वरत रखा जितना कठोर वरत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर वरताचरण उन्होंने किया मेरे पुराना उनसे परिचय है मैं जानता हूँ वो तपस्वी है ही परंतु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे आयोज्ज्या में रामलला आये आयोज्ज्या से बाहर क्यों गये थे रामायन में क्यों गये थे बाहर तो अयोज्ज्या में कलह हुआ अयोज्ज्या उस पुरी का नाम है जिसमें कोई द्वन्द्व नहीं जिसमें कोई कलह नहीं जिसमें कोई दिविधा नहीं वो हुआ चौदा वर्ष वर्वास में गए वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापीस आए आज रामलला वापस फिर से आए है पास्तो साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहें सुवर्ण दिवस देख रहें उनका स्मरण प्रान प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरण किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्त्रबार कोटिबार नमन है रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुख्धाइन्या हरन होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है परण्तु उसमें हमारे लिए कर्तव्यका आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है रामराज्या अनेमला है वो कैसा था दैही क दैवी क भौतिक तापा रामराज्य नहीं कहुई वापा सब नरक रही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निरत शृतिनीती सब निर्दंभ धर्म रत पुनी नरो अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ज्यानी सब कुरुतज्य नहीं कपट सयानी रामराज्य के सामान्य नागरीकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने है कोटी कोटी कंठ उसका जैगान करने वाले हमारे है हमको इस प्रकार के विवहार को रखने का तप आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी छोटे छोटे परस्पर मत रहते हैं छोटे छोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई करने की आदा छोड़ देनी पड़ेगी आखी रहे क्या ये बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिक्ता से आचरण करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अहंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरण करते थे और अहंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्म रत थे याने क्या थे इस पर कठिन बाशा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य कर करे लिए युगानुकूल आचरण क्या है तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है कि ब्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है तो हमको यह जानकर आपस में समन वैसे चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब हमारे हैं इसलिए हम चल पाते है झाल झाल झाल